फ्रेंट स्वाध़त करते हूँ आपको एक नए वीडियो में तो आज हम अपने तलाब से निकालने वाले हैं मचली और वो भी घर पर खाने के लिए और चले दुस्त आपको दिखाते हैं कि किस तरीके सुझाए हुम इसमें से मचली निकालते हैं तलाब में से और यह रहा द को दुफतों तलाब में डालेंगी और उसके बात दुफतों यहां पर हम फिका वा जाल डालेंगे और आप देख सकते goal देखते हैं वहाँ पर मचली आने लगी है उसके बाद देखती हैं कि इतना मचली इसमें तो यहां पर सकते हैं जाल को अच्छे तरीके से सुल जा रहा है उसके बाद तो रही त्लाब द में इस जाल को डालेंगे एट तो यहां पर देस्सक्ते अपे फैका जल का देख सकते हैं भी पूरा नहीं खूला बड़ देखते हैं दोस्तों जहें खीच रहे हैं और यह एक दोस्तों फेका हुआ जाल है यानि कि आप उपर से ही फेक कर इसमें से जो है मचली निकाल सकते हैं अगर आपको अच्छे तरीका से फेकने आएगा तो और भी ज्यादा मचली आ जाती है इसमें फिलाल तो दोस्तों यह पूरा जाल खूला नहीं था पड़ता है ताकि जो अच्छे से मचली इसमें जो है आ सके और यहां पर हो गया हो गया यस तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें जहें बहुत सारी मचली आ चुकी है और वह भी दोस्तों बड़ा-बड़ा मचली और यहां पर सारा का सारा जो है कॉमन कार भी मुझे रवा कि दूस्त है कौंट कारफी मचली यह और यह तीन कर पाया थे जए चुटा-पक्षका क्या सुख्तेर बाड़ को उसका साइज इस साइज का हुआ तो यह कि जिला साइज इसमें त्द येख महिने पहले उसका अब देख सकते हैं इतना बड़ा होचुका है मद्री आप देख सकते हैं मेरे हाथ में फिलाल इसको पाणी में डाल बाक्य jetzt बड़ा गड़ा मसली था उसको पी निकाल लेंगे तक्रिवन घैपने संझे मचली नेसे हम दूब और एक दो वीडियो को आप देखें होंगे कि मचली नहीं आपाता था पहले तो उससे मेरे तलब टा पर धनाlot नहें इसमें नहीं डालते थे उसमें आपाता था मचली तो अभी आ जालना डालने के बाद इसमें आप देख सकते हैं कितना सारा जो है मजली आ गया और जो कि दोस्ते बिल्कुल ही जाल नहीं खूला था अगर यहीं तो पूरा फेकने के बाद खूल जाता तो और भी ज्यादा मचली आ जाता तकरिक में पांच-दस के जी मचली आ जाता चले फ्रेंड्स इसको जहे लेकर चलते हैं आप घर पर और मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक क्लिए बाए बाए